Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं next task winner के बारे में and we will also discuss about things जो previous vote out में गलत हुई हैं previous vote out में प्रिंस ने तीन लोगों को immunity दीती वाशू, सिवेत और आशी का which was totally unfair क्योंकि उन्होंने जो rhodium यूज करके immunity दीती न कहीं न कहीं उसे जीतने में प्रेम और जोगिंदर का हाथ रहता है जो सत्तू वाला task होता है न उसमें प्रेम की और जोगिंदर की popularity की वज़े से and प्लस उनका entertainment skills काफी अच्छी है जिस वज़े से उन्हें इतनी सारे rhodiums मिलेते and अगर अपन ये वाला point भी रख लेते हैं न कि जिसको immunity नहीं मिलती वो ही eliminate होता तो अगर वाशू की immunity नहीं ली होती न अगर वो चारो immune रहते तो फिर प्रेम और जोगिंदर मैंसे ही कोई ये घर जाता अभी upcoming episodes के task के बारे में तो अपन नहीं जानते हैं जो Gotham है वो अपने gang members को कुछ बोलने ही नहीं देते हैं वो gang leader है, gang lead उने ही करनी है still उन्हें अपने gang members की बात at least एक बार सुननी तो चाहिए थी because at the end of the day जो journey है वो उनके gang members को ही survive करनी है अभी जो Rhea और Gotham का alliance है ना वो जादा time तक नहीं चलने वाला है कहीं न कहीं धीरे धीरे alliance break हो ही रहा है और जिस चीज़ का आप लोग काफे time से इंतिजार कर रहे हो ना Gotham और Prince के alliance वो भी आपको देखने को मिल जाएगी अभी क्या होगा ना कि Prince की gang next वाला task जीच जाएगी और इसके बाद वो लोग कोशिश करेंगे कि दिखविज़ को निकाल दें और जो Gotham की खुद के ग्यांगा ना वो भी दिखविज़ को अभी उतना पसंद नहीं कर रहे है तो वो लोग भी कही ना कहीं इस चीज में इंवाल्व रहेंगे आं दिखविज़ को सेफ करने के कोशिश नहीं करेंगे उतनी और उनके निकलने के बाद में न फिर रिया के ग्यांग में से contestants eliminate होना start होंगे अभी भूमिका का elimination उतने जल्दी नहीं होगा क्योंकि उनका प्रियंका से भी connection है कहीं न कहीं इसलिए शायन निर्जा इन लोगों का elimination हमें अभी देखने को मिल सकता है अभी जो next वाला task होगा वो प्रिंस के ग्यांगी जीतेगी प्लस आपको अगर जानना है कि पूरा task किसके sequence में होगा तो आप मेरी previous वाली वीडियो जाके देख लेना मैंने उसमें पूरा task explain किया है मैं उसकी link description में भी provide कर दूँगे इस वीडियो के लिए इतना ही होप आपको वीडियो पसंद आई होगे and also guys don't forget to give your opinions in the comment section thank you